पुश्कन में से सावित्री माता पाड़ी पर बने रोपवे की पालकी में आग लगने और चार लोगों के जिन्दा जल जाने की सोशल मीडिया पर चली फर्जी खबरों को लेकर रोपवे प्रिशासन ने आज अपपा फैलाने वालों के उस सबक सिखाने के लिए कमर कसली की और से फेस्बुक पर डाले गए आग लगने और चार लोगों की मौत की फर्जी वीडियो की सूशना मिलने पर एडवोकेट कुल्दी पारशर के जरिये पुलिस ताने में महीला के खिलाव रिपोर्ट पेश की पुलिस को दी गए शिकायत में महीला की फेस्बुक आईडी और उसमें डाले गए वीडियो का जिक्र करते वे बताया गया कि इस प्रकार के घलत वीडियो से कस्बे सहीत आसपास के खित्र में हड़कम बचा हुआ है और लोग आग की फर्जी खबर को सही मान कर भ्रमित हो कर दी है दामोदर रोफे इंफा लिमिटेड कंपणी है इनका एक रोफे चल रहा है जिसमें काफी तीर सियाती प्रेटक रोल्स नीचे से उपर सौश्री पाड़ी पे जाते है एक विजे लक्षमी और विजे के नाम से एक फेस्बुक पे एक आईडी जूटी एक रहा गया है कि फुशकर के अंदे जो रोफे है उसकी ट्रोलिया जल गई है और चार आदमी जिन्दा जल गए है एसी जूटी और मिठ्या खबर डाली है एसी जूटी मिठ्या खबर से यहां रखम मचा हुआ है काफी लोगबाग परिशान कर रहे हैं कांपनी के पुलिस ताना फुशकर में रिपोर्ट द्रज कराई है कि एसी जूटी रहमक खबर फिलाने में खिलाब सक्त से सक्त कारवाई करी जाए क्योंकि इससे आम जिन्ता में भेपेदा हो गया है आम जिन्ता जर रही है कि एसे रोपे पर ट्रोलिया जल रही है इसे डावंदर र पुशकर में रिपोर्ट दे दी है उसके इकलाब कानूनी कारवाई की जाएगी आईटी एक्ट में मुकदमा दर्ज होगा इसे जूटी खबर फिलाने माले के खिलाब स्वामी न्यूज के सभी दर्शक तरोताजा खबरों के लिए यूट्यूब पर स्वामी न्यूज को सब्सक्राइब करें साथ ही शेहर से जुड़ी तमाम खबरों के तुरंत अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें यह न्यूज आपको कैसी लगी इसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में आपके अमुले सुझाओ दीजिये और इस वीडियो को लाइक को शेयर करें